आज किस वीडियो से हम पढ़ेंगे डेटाबेस के बारे में आज किस वीडियो से हम पढ़ेंगे कि हम पाइथन को डेटाबेस के साथ कैसे यूज कर सकते हैं इस वीडियो में हम python की कोई बात नहीं करेंगे यह वीडियो उनके लिए जिने नई पता database क्या होता है database को हम कैसे यूज करते हैं और database हमें चाहिए ही क्यों तो अगर हमें python के साथ database की connectivity करनी है तो हमें database के बारे में थोड़ी शी knowledge होनी ज़रूरी है और अगर आपको पता है database क्या है database क्यों यूज करते है SQL क्या है dbms क्या है rtbms क्या है no SQL क्या है तो आप इस वीडियो को completely skip कर सकते हैं तो यह वीडियो absolute beginners के लिए तो start करते हैं और एक और बात इस वीडियो में python की बात नहीं करेंगे इस वीडियो में हम safe or safe database related terms के बारे में बात करेंगे तो start करते हैं तो सबसे बहले बात करते है database है क्या देखिए organized collection of data is database ओके अब database समय चाहिए क्यों देखिए हम data को कैसे store कर सकते हैं कहां पे store कर सकते हैं माल यह आपके पास क्या है user name है ठीक है उनकी ID है उनके role number है तो आप कैसे store कर सकते हैं आप CSV file में store कर सकते हैं ठीक है आप Excel sheet में store कर सकते हैं आप कहीं भी store कर सकते हैं फिर आप में database चाहिए क्यों और अभी करियों के दिमाग में बात आ रहे हूं कि database है क्या दिखता कैसे हो गए क्या आए सब कुछ आपको इस video में समझ आएगा और इस video में मैं आपको basic terms बताऊँगा जो database related है और database का complete course बन सकता है 15 या 20 गंटे का complete course बन सकता है और उससे भी बड़ा बन सकता है 40-50 गंटे का वह मैंगर करता है हम कितना deep जा रहे हैं ऑके बट हमें कितना चाहिए सिर्फ कि हम python को database के साथ use कर सकें ऑके ऑके तो start करते हैं तो अब excel में या csv file में हम अपने data को store कर तो लेंगे यूज massive amount of data को handle नहीं कर पाएगा बिल्कुल नहीं कर पाएगा for example अब देखते हैं database use कहां कहां पर होता है database किसी भी website किसी भी bank कहीं वे भी जहां पर data user हो रहा है database use होता है for example आप facebook पर sign up करते हैं first name, surname, mobile name, new password यह सब कुछ कहां पर store होता है database में, okay, अब database भी के भी types होता है उसके बारे में बात में बात करेंगे but यह समझो कि अब facebook पर billions of users हैं और यह सारा data store होता है database में, okay, और यही काम same काम अगर आप excel या कहीं और store करते हैं तो वह handle नहीं कर पाता हमारा data अब बात करते हैं अब बात करते हैं कि हमें पाता लगया कि database हमें चाहिए क्यूं और अब बात करते हैं कि database है अगया, दिखता कैसा database, ठीक है तो database कुछ ऐसा है, ठीक है एक database के अंदर क्या होता है काफी सारे tables होते हैं, ठीक है और एक simple database के अंदर एक table हो सकता है एक database के नदर दो table हो सकते हैं तीन हो सकते हैं, पांच-दस table हो सकते हैं और हम क्या करते हैं उन tables के बीच में एक relationship establish करते हैं अब बात करते हैं, अब for example for example facebook के database में हो सकता है एक table हो, जिसमें क्या हो सारे के सारे email ID और password store हो तो ये क्या है, एक database उसमें क्या है एक table ओके ऐसे ही क्या है और ऐसे एक से ज्यादर table भी हो सकते हैं अब बात करते हैं चलो यह तो हो गया ठीक हा बात database है उसके अंदर tables है बट अब इन tables को हम use कैसे करें tables को create कैसे करें tables को read कैसे करें टेबल्स को डेट कैसे करें, टेबल्स को डिलीट कैसे करें, तो यह सब काम कैसे करें, ओके, तो इसी लिए, यह सब काम करने के लिए, हमारे पास एक language है, जिसका नाम है, SQL, SQL का मतलब, Structured Query Language, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, तो हमारे पास एक डेटाबेस है, और अगर हम उस डेटाबेस के अंदर हमने टेबल क्रेट करना है, तो हमें क्या करेंगे, Structured Query Language यूज़ करेंगे, देना है, तो मैं काँगा, SQL, मेरे लिए एक टेबल क्रेट करेंगे, हमारे डेटाबेस से बात करने के लिए, ओके, अब बात करते हैं DBMS क्या है और फिर हम बात करेंगे SQL और MySQL में difference क्या है अगर आपको बतल लगे DBMS क्या है DBMS का मतलब होता है Database Management System ठीक है? तो हमारे पास बहुत सारे Database Management System है ठीक है? जो हमारे Database को Manage करते हैं ठीक है? अब Database Management System के example है MySQL यह एक Database Management System का example है हमारे पास एक और एकजमपल है Postgres, PostgreSQL एक और एकजमपल है Oracle Database एक और एकजमपल है SQLite ठीक है तो यह सब क्या है? Database Management System अब बात आती है कि यह MySQL में, Postgres में, Oracle में SQLite में difference क्या है? देखिए अब बात करते हैं difference क्या है? क्या इन में जो language उस होगी वो अलग होगी? देखिए SQL में, SQL की syntax में बिल्कुल slight difference है बिल्कुल slight ठीक है? इसका मतलब अगर आपको MySQL के साथ काम करना आ गया तो आप Postgres के साथ असानी से काम कर सकते हैं अगर आपको Postgres के साथ काम करना आ गया तो आप MySQL के साथ असानी से काम कर सकते हैं ठीक है? तो एक database को सीखके आप किसी पे भी switch कर सकते हैं no problem उसके बाद अब बात करते हैं कि DBMS तो DBMS का example क्या है? ठीक है? DBMS का example है जैसे मैंने MySQL बताया Postgres बताया, SQL बताया तो अब आपको confused नहीं हो ना SQL क्या है और MySQL क्या है MySQL क्या है? Database Management System और SQL क्या है? SQL एक language है अपने database से बात करने के लिए तो ये इसको उटाता हूँ मैं यहां से तो अभी आपको कहीं लोग confused होते हैं SQL और MySQL, सेम सेम से मज़ते हैं सेम नहीं है, अब बात करते हैं तो फिर डिफ्रेंस कहा हैं MySQL में, Postgres में, Oracle में डिफ्रेंस कहा है मैंने आपको बताया SQL, Structured Query Language में तो बिल्गुल slight difference है आप एक सीखिए आप फिर किसी में भी काम कर सकते हैं तो डिफ्रेंस कहा है? डिफ्रेंस है जो ये features प्रोवाइड करते हैं MySQL जो features प्रोवाइड करता है Postgres जो features प्रोवाइड करता है और उसमें भी आपको ज्यादा हैट्टेक लेने की जुरुरत नहीं है ठीक है? और आप कोई भी एक सीखिए आप असानी से दूसरे पर काम कर सकते हैं उसके बाद यहाँ पर देखिए अब हमारे पास कहा देखिए Python के साथ हम किस-किस की connectivity कर सकते हैं Python के साथ हम MySQL की connectivity कर सकते हैं Postgres की कर सकते हैं Esquelette की कर सकते हैं Oracle की कर सकते हैं और हम इस सीरीज में क्या सीखेंगे? ठीक हम इस सीरीज में सीखेंगे MySQL को कैसे use करेंगे Python के साथ आप Postgres को भी यूज़ कर सकते हैं SQLite को भी यूज़ कर सकते हैं Oracle को भी यूज़ कर सकते हैं किसी को भी यूज़ कर सकते हैं बट मैं आपको जी कहा हूँ कि आप MySQL के साथ कैसे यूज़ करेंगे Python को और जो मैं यूज़ करता हूँ आज कल प्रेफर करता हूँ पोस्ट्राइस वेबसाइट के लिए और आप कोई वीडियो कर सकते हैं और इस सीरीज में हम सिखेंगे माइस्क्वैल के साथ कैसे काम करेंगे ओके और एस्कुलाइट हम तब यूज करते हैं टेस्टिंग के लिए और या फिर तब जब हमारा डेटाबेस मारी डिस्क में ही एक्जिस्ट करता हूँ और स्मॉल और मेडियम साइज अप्लिकेशन के लिए हम यूज करते हैं और आकल मैंने कभी यूज नहीं किया आस तो ओके ओके